हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं अरविंद आर्य आप सभी का स्वागत करता हूं। कुछ आ, अभी मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, इसलिए कुछ आप वीडियो ले नहीं पाए, मतलब कंटिन्यूस वीडियो आ नहीं पाए आपके 2018 के पेपर सॉल्यूशन के। तो आज मैं थोड़ा सा ठीक फील कर रहा हूं, तो आप एक एक पार्ट हम लास्ट सेकंड लास्ट पार्ट पढ़ेंगे, दो पार्ट में सॉल्व कर लेते हैं, चार चार नंबर के क्वेश्चन है, क्योंकि पिछले वीडियो में थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा वीडियो हो गया था तो कई सारे बच्चों ने शिकायतें की हैं कि सर इतना बड़ा वीडियो मत बनाया करो, थोड़ा सा छोटा रखो लेंथ। तो आज हम आ, एक पर्टिकुलर लेंथ ही रखेंगे उसकी। तो देखते हैं हम आज 28 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित कीजिए। तो हमको जो क्वेश्चन सॉल्व करना है, सबसे पहले क्या परिभाषित करना है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो अगर हम परिभाषा लिखें कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, तो देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अगर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा लिखेंगे कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, तो ये समझें थोड़ा सा आप कि अगर हम परिभाषित करें कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, तो देखिए एक हमने आवेश लिया प्लस क्यू, ठीक है, पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं। एक प्लस क्यू आवेश लिया, इस प्लस क्यू आवेश के चारों ओर, ठीक है, एक प्लस क्यू आवेश है, इस प्लस क्यू आवेश के चारों ओर यहाँ पे एक ऐसा क्षेत्र बनता है इसके चारों ओर, तो ये कहलाता है इसका विद्युत क्षेत्र। तो प्लस क्यू आवेश जितनी दूरी में, मतलब जब किसी आवेश को अन्य आवेश के विद्युत क्षेत्र में रखते हैं, ठीक है, तो वो हमेशा एक बल का अनुभव करता है। जब किसी आवेश को दिए गए आवेश के विद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो हमेशा क्या करता है, वो एक बल का अनुभव करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि जब किसी आवेश को, जब किसी आवेश को, जब किसी आवेश को, आवेश को दिए गए आवेश के, दिए गए आवेश के, दिए गए आवेश के विद्युत क्षेत्र में रखते हैं, दिए गए आवेश के विद्युत क्षेत्र में रखते हैं, विद्युत क्षेत्र में रखते हैं, तब वह हमेशा एक बल का अनुभव करता है। विद्युत क्षेत्र में रखते हैं तब वह, तब विद्युत क्षेत्र में रखते हैं तब वह हमेशा एक बल का अनुभव करता है, हमेशा एक बल, हमेशा एक बल अनुभव करता है, हमेशा एक बल अनुभव करता है। ठीक है, हमेशा एक बल अनुभव करता है। ये बात समझ में आई? नोट्स आपको साथ साथ में बनाने हैं। क्या बताया, जब भी किसी आवेश को, ये प्लस क्यू आवेश है, इसको दिए गए आवेश के एक आवेश क्यू नॉट को रखा दिए गए आवेश के विद्युत क्षेत्र में, तो यह इस पर हमेशा एक बल लगाएगा, या वो आकर्षण प्रकृति का हो सकता है और प्रतिकर्षण प्रकृति का हो सकता है। अब देखिए यहाँ से अगर हम परिभाषा देखें, थोड़ा सा क्वेश्चन नोट कर लीजिए, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित कीजिए। एक आवेशित चालक की सतह पर विद्युत बल एवं विद्युत दाब के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए, ठीक है। फिर देखिए इसकी परिभाषा क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, तो हमेशा एक बल का अनुभव करता है, इसके बाद आपको लिखना है अतः, क्या लिखेंगे, अतः किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में स्थित, किसी आवेश के, अतः किसी आवेश के, किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में स्थित, किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में स्थित, किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में स्थित इकाई धनावेश पर, इकाई धनावेश पर, किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में स्थित इकाई धनावेश पर, इकाई धनावेश जितने बल का अनुभव करता है, जितने बल का इकाई धनावेश जितने बल का, जितने बल का अनुभव करता है, जितने बल का अनुभव करता है, अनुभव करता है, ठीक है। क्या बताया, जब किसी आवेश को दिए गए आवेश के विद्युत क्षेत्र में रखते हैं तब वह आवेश हमेशा एक बल का अनुभव करता है। अतः किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में स्थित इकाई धनावेश, इकाई धनावेश जितने बल का अनुभव करता है उसे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, उसे विद्युत क्षेत्र की, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। उसे विद्युत क्षेत्र की, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। ठीक है, उसे क्या कहते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। क्या बताया आपको, जब किसी आवेश को दिए गए आवेश के विद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो इस पर हमेशा एक बल लगेगा, यह हमेशा एक बल का अनुभव करेगा। अतः किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में स्थित, यह आवेश है इसके विद्युत क्षेत्र में स्थित इकाई धनावेश, यदि इसको कितना मान लिया जाए, इस आवेश को इकाई मान लिया जाए, कितना इकाई धनावेश माना जाए, तब किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में स्थित इकाई धन आवेश जो है वो जितने बल का अनुभव करता है उसे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। क्या कहते हैं? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब कहा गया है एक आवेशित चालक की सतह पर विद्युत बल एवं विद्युत दाब के लिए व्यंजक ज्ञात करना है। क्या करना है? आवेशित चालक की सतह पर विद्युत बल एवं विद्युत दाब, ठीक है, और आवश्यक चित्र भी बनाना है। तो आवेशित चालक की सतह पर आपको क्या करना है? विद्युत बल ज्ञात करना और विद्युत दाब ज्ञात करना है। तो देखिए आप क्वेश्चन नोट कर लीजिए। एक आवेशित चालक की सतह पर विद्युत बल एवं विद्युत दाब के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए, आवश्यक चित्र बनाइए। इसको देखते हैं, आवेशित चालक की सतह पर विद्युत बल एवं विद्युत दाब। तो देखिए ये क्या होगा, आवेशित चालक की सतह पर हम कहें तो ऐसे लिख सकते हैं क्या, आवेशित आवेशित चालक की सतह पर, आवेशित चालक की सतह पर की, एक मिनट, आवेशित चालक की सतह पर विद्युत बल एवं विद्युत दाब, क्या लिखेंगे? आवेशित चालक की सतह पर, आवेशित चालक की सतह पर, चालक की सतह पर, आवेशित चालक की सतह पर विद्युत बल एवं विद्युत दाब, विद्युत बल, विद्युत बल एवं विद्युत दाब, इसका सूत्र ज्ञात करना है, विद्युत बल एवं विद्युत दाब। और कह रहे हैं चित्र भी बनाइए, तो चित्र भी बनाते हैं हम इसका। तो देखिए इसके लिए विद्युत बल और विद्युत दाब का मान ज्ञात करना है। अब हमने क्या किया, मान लिया एक आवेशित गोलीय चालक हो गया, ये आवेशित चालक हो गया, या आप इसका थ्री डी डायग्राम देखें थोड़ा सा। तो देखिए थ्री डी में अगर हम इसको देखते हैं तो कुछ ऐसे बनेगा ये, सॉरी ये बन गया, इस तरह से बनेगा। ये एक आवेशित चालक हो गया, दाब के कारण इसका आकार ऐसा हो रहा है। अब हमने क्या किया, इस आवेशित चालक पे, इस आवेशित चालक जो लिया हमने, इसका एक भाग कट किया है। क्या किया, एक भाग काट दिया इसका, सॉरी, ये एक आपका आवेशित चालक हो गया। इस आवेशित चालक से हमने इसका इतना भाग काट के अलग कर दिया, ये मान लो इतना भाग काट के आपने क्या कर दिया, इसका अलग कर दिया। आप चाहो तो इसको अलग भी बना सकते हो, ऊपर बना दें इसके थोड़े से। एक आवेशित चालक था, उसके हमने दो भाग कर दिए, एक तो ये वाला भाग हो गया और दूसरा ये भाग, हमने दोनों चालक के ये जो भाग हैं वो सेपरेट कर दिए, वो अलग-अलग कर दिए। जैसे ही हमने इसको प्लस क्यू आवेश दिया तो ये आवेश, आप प्लस क्यू आवेश देंगे तो ये आवेश चालक की सतह पर एक समान रूप से वितरित हो जाएगा। इस प्रकार से ये आवेशित चालक की सतह पर एक समान रूप से वितरित हो जाता है। इस प्रकार से ये आवेशित चालक की सतह पर क्या होगा, वितरित हो जाएगा। अब जैसे ही आवेश आवेशित चालक की सतह पर वितरित हो गया तो माना एक आवेशित चालक, ठीक है, माना एक आवेशित चालक जिसका आवेश Q, माना माना एक आवेशित चालक, माना एक आवेशित गोलीय चालक, आवेशित गोलीय चालक, माना एक आवेशित गोलीय चालक, गोलीय चालक जिसका आवेश Q, जिसका आवेश Q, जिसका आवेश Q, ठीक है, जिसका आवेश Q एवं चालक की सतह पर, चालक की सतह पर, चालक की सतह पर पृष्ठीय आवेश घनत्व, चालक की सतह पर पृष्ठीय आवेश घनत्व, आवेश चालक की सतह पर पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा है। ठीक है, चालक की सतह पर पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा है। अब हमने क्या करना है, इसके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो हमने इस पर दो भागों में विभक्त कर दिया, एक तो भाग ले लिया ये एम एन, छोटा वाला भाग काट के अलग कर लिया, और एक एम एल एन। तो चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र ज्ञात करने के लिए हमने क्या किया, यहाँ पे चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र ज्ञात करने के लिए हमने इसे दो भागों में विभक्त कर दिया, एम एन और एम एल एन। दो भाग बनाए, कौन कौन से, एम एन और एम एल एन। हमने ऐसा माना कि जो एम एन भाग है उसका आवेश कितना हो गया, डी क्यू हो गया। इस एम एन भाग का आवेश कितना हो गया, डी क्यू हो गया। अच्छा, जो बड़ा भाग है एम एल एन, इसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई वन है। तो हमने ये ज्ञात करने के लिए यहाँ पे दो बिंदु ले लिए, एक बिंदु को हमने मान लिया ये पी वन बिंदु हो गया, ये कितना हो गया, पी वन हो गया। दो भाग लिए, दो बिंदु लिए, एक हो गया आपका पी वन और दूसरा हो गया पी टू।
अगर हम P1 की बात करें तो इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र है इस वाले भाग के कारण वो माना है हमने कितना E1, और इस वाले भाग के कारण जो विद्युत क्षेत्र माना है वो माना है कितना E2। तो हमने पढ़ा है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एक सदिश राशि है। अच्छा, अब ये बिंदु है तो ये आवेश के कारण दूर की ओर, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ऐसे जाएगी दूर की ओर E1। अब इस आवेश के कारण छोटे dQ आवेश के कारण भी दूर की ओर, तो इसके कारण भी दूर की ओर जाएगी E2। बात समझ पा रहे हैं? अंदर ज्ञात करना है तो हमने पढ़ा है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एक सदिश राशि और इतने भाग के कारण, इस भाग के कारण दूर की ओर, तो दूर तो इधर जाएगा, इसका दूर इधर जाएगा, तो हमने ये लिखा इसके भाग के कारण कितनी आएगी दूर की ओर E1, और इस वाले भाग के कारण भी दूर की ओर, तो दूर की ओर तो इधर जाएगा इसका दूर की ओर, तो, तो ये आ जाएगी E2। बात समझ पा रहे हैं? इस भाग के कारण दूर की ओर तो दूर की ओर इधर बनेगा, और इस भाग के कारण दूर की ओर तो वो इधर बनेगा। लेकिन अगर हम बाहर वाले बिंदु पर बात करें P1 पर, तो क्या करेंगे, इसके कारण दूर की ओर ऐसे ही जानेगा, इसके कारण दूर की ओर ऐसे ही बनेगा। क्या बात समझ पा रहे हैं आप? तो हमने क्या लिखा, माना एक आवेशित गोलीय चालक जिसका आवेश Q एवं चालक की सतह पर पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा है। ठीक है, चालक के कारण हमको क्या ज्ञात करना है, बल ज्ञात करना है। तो आवेशित चालक की सतह पर विद्युत बल ज्ञात करने के लिए आवेशित चालक की सतह पर, आवेशित चालक की सतह पर, चालक की सतह पर विद्युत बल ज्ञात करने के लिए विद्युत बल एवं दाब ज्ञात करने के लिए एवं दाब ज्ञात करने के लिए करने के लिए इसे इसे MN और MLN दो भागों में विभाजित करते हैं। इसे MN एवं MLN एवं MLN दो भागों में विभाजित करते हैं। दो भागों में दो भागों में विभाजित करते हैं। दो भागों में विभाजित करते हैं। ठीक है, दो भागों में बांट देते हैं। भाग MN के कारण, भाग MN के कारण तीव्रता, भाग MLN के कारण तीव्रता, के कारण तीव्रता E1 एवं के कारण तीव्रता E1 एवं भाग MN के कारण एवं भाग MN के कारण, भाग MN के कारण तीव्रता, MN के कारण तीव्रता E2 है, ठीक है, के कारण तीव्रता E2 है। तब हमने इस पर दो बिंदु लिए P1 और P2, तो भाग P2 के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, भाग P2 पर चालक के अंदर स्थित भाग P2 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ऐसे लिखते हैं हम, चालक के अंदर भाग P2 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब एक बात का ध्यान रखें, आप इसको नोट कर लें क्योंकि आपके पास चित्र सामने होगा तो आपको समझने में आसानी होगी। तो आप ये नोट कर लें, वीडियो को पॉज करें, वो चित्र बना दें और ये नोट कर लें, फिर हम इसके आगे सॉल्व करते हैं। तो देखिए आगे हमको क्या लिखना है, इसमें आगे क्या सॉल्व करना है। बिंदु P2 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करते हैं हम, ठीक है। चालक के अंदर बिंदु P2 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या लिखेंगे, चालक के अंदर, सॉरी हम लिखेंगे चालक के अंदर, चालक के अंदर, अंदर बिंदु P2 पर, चालक के अंदर बिंदु P2 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, बिंदु P2 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो बिंदु P2 पर अगर हम बात करें कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी है, तो आप क्या लिखेंगे इस पर, EP2 बराबर, EP2 बराबर। अब हमने पढ़ा है कि गोलीय, खोखले गोलीय चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है। क्या पढ़ा है, खोखले गोलीय चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है। तो EP2 बराबर, लेकिन इन दोनों की दिशा एक दूसरे के विपरीत है, विपरीत है तो घटाना पड़ेगा आपको, तो हम लिखेंगे E1 माइनस E2। इस पर अंदर कितनी होती है, जीरो, तो यह जाएगा E1 माइनस E2, तो यह आ जाएगा आपका E1 बराबर E2। पहला समीकरण बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ध्यान रखने वाला है। बिंदु P2 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए हमने परिणामी तीव्रता या बिंदु चालक के अंदर बिंदु P2 पर विद्युत क्षेत्र की परिणामी तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की ऐसे लिख लें, विद्युत क्षेत्र की परिणामी तीव्रता, परिणामी तीव्रता, तो विद्युत क्षेत्र की परिणामी तीव्रता ये आएगी, सॉरी विद्युत क्षेत्र की परिणामी तीव्रता इतनी आएगी, परिणामी तीव्रता, ठीक है। EP2 बराबर E1 माइनस E2, ये जीरो हो गया तो E1 minus E2, E1 equal to E2, एक समीकरण आ गया आपके पास। क्या आप बात समझ पा रहे हैं? इसका मतलब है कि ए और ये दोनों बराबर हैं। अब बिंदु चालक के बाहर बिंदु P1 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो हमने लिखा चालक के बाहर, चालक के बाहर, चालक के बाहर बिंदु P1 पर, बिंदु P1 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, बिंदु P1 पर विद्युत क्षेत्र की, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब कहाँ कैलकुलेट कर रहे हो आप? P1 पर कैलकुलेट कर रहे हो। P1 पर कैलकुलेट करेंगे तो हम क्या लिखेंगे, E P one equal to E one plus E two. और समीकरण एक से हम ऐसा पहले सिद्ध कर चुके हैं, क्या हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, समीकरण एक से, समीकरण एक से, एक से E1 जो है वो बराबर है E2 के, ठीक है, E1 E2 के बराबर है। इसका मतलब आप यहाँ पे क्या कह सकते हो कि आप कह सकते हो E P one equal to E one plus E one, ऐसा कहा जा सकता है, या आप ऐसा कह सकते हो क्या E two plus E two. कहने का मतलब है कि जो P1 पर तीव्रता आ रही है वो आ जाएगी या तो टू ई वन या आ जाएगी टू ई टू, इतनी तीव्रता आएगी। अब हमने क्या पढ़ा है कि खोखले गोलीय चालक के कारण, खोखले, इसका आवेश डी क्यू हो गया, खोखले गोलीय चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होती है, खोखले गोलीय चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होती है वो क्या होती है, sigma upon two epsilon naught. खोखले गोलीय चालक के कारण अगर आप देखोगे तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या आएगी, sigma upon two epsilon naught. इतनी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है किसके कारण, खोखले गोलीय चालक के कारण। तो अगर हम कहें कि खोखले गोलीय चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट कितना आएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. किसके कारण, खोखले गोलीय चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो देखें ये हो गया आपका समीकरण नंबर दो। आगे लिखते हैं हम इसी के बाद, तो हम क्या कहेंगे, खोखले गोलीय चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्या लिखेंगे, खोखले, खोखले गोलीय चालक की सतह पर, खोखले गोलीय चालक की, गोलीय चालक की, खोखले गोलीय चालक की सतह पर, सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब खोखले गोलीय चालक की सतह की बात करें तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, E is equal to, अब E1 और E2 ये एक चालक की सतह है, E1 और E2 एक MLN भाग के कारण तीव्रता है और E2 MN भाग के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। तो ये क्या बनेगी, E1 बराबर है E2 के, ऐसा हमने समीकरण एक से पढ़ा है, और तीव्रता आएगी सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। कितनी तीव्रता आएगी, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. ये E1 और E2 का मान है गोलीय चालक की सतह पर, ये E1 और E2 समीकरण एक से बराबर है। तो हम यहाँ पे तब समीकरण दो में ये E1 और E2 अगर बराबर हैं तो समीकरण दो से क्या कह सकते हैं, तब समीकरण दो से, तब समीकरण दो से हम ऐसा कह सकते हैं क्या कि जो परिणामी तीव्रता आ रही है EP, समीकरण दो से इधर लिख देते हैं हम, समीकरण दो से आप ऐसा कह सकते हैं क्या, E P one equal to two into sigma upon epsilon naught, या टू इंटू ई टू भी तो वही है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. कहने का मतलब है कि आपका E1 की जो वैल्यू आएगी वो आएगी two sigma upon epsilon naught. E P one की वैल्यू क्या बनेगी आपके पास, two sigma upon epsilon naught. ये बात समझ पा रहे हैं, टू ई पी वन की वैल्यू क्या बनेगी, two sigma upon epsilon naught. अब हमको क्या करना है, यहाँ पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अगर ज्ञात करनी है, फिर से ध्यान दें जो E1 है और जो E2 है वो आपस में बराबर हैं, और E1 और E2 बराबर हैं, तो मैं अगर कहूँ कि यहाँ पे बिंदु P1 पर कुल तीव्रता क्या आएगी, तो दो गुना आएगी किसके, sigma upon two epsilon naught के। जस्ट ए मिनट, इसको हमने इक्वल कर दिया, E1 और E2 दोनों को क्या कर दिया, इक्वल कर दिया। तो अगर हम परिणाम, एक मिनट सॉरी, इसको थो आ, ये हम पहले, ये हमने तीव्रता निकाल ली, पहले हम बल निकालते हैं फिर इसको इक्वल करेंगे। एक मिनट आप देखें यहाँ पे चित्र को देखें थोड़ा गौर से। देखो ये तो हमने इस पर परिणामी तीव्रता निकाली कि E1 और E2 एक ही दिशा में है, तो मैं कहूँगा बल कितना लगेगा अगर MN भाग का आवेश dQ है तो MLN भाग के कारण MN भाग पर लगने वाला बल, किसके कारण, MLN भाग के कारण किस पर, MN भाग पर लगने वाला बल। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, समझें बात को, हम कहेंगे MN भाग के, MLN भाग के कारण MN भाग पर लगने वाला बल, उसका आवेश कितना है dQ। तो आप पहले इतना लिखें, क्या MN भाग के कारण, MN एम एल एन भाग के कारण, भाग के कारण, एम एल एन भाग के आवेश के कारण, ऐसे लिख लें, या एम एल एन भाग के विद्युत क्षेत्र के कारण, विद्युत क्षेत्र के कारण, विद्युत क्षेत्र के कारण एम एन भाग, एम एन भाग के डी क्यू आवेश पर के डी क्यू आवेश पर, आवेश पर लगने वाला बल, तो कितना बल लगेगा वो देखते हैं। तो हम लिखेंगे अब डी एफ बराबर F equal to Q E, तो आवेश कितना है डी क्यू और ई। अब इस भाग के कारण तीव्रता कितनी है, तो ई वन मानी है। इस भाग के कारण, चित्र में देखें एक बार, इस भाग के कारण तीव्रता कितनी है, ई वन है। तो ये ई वन भाग के कारण जो तीव्रता है वो इस पर बल लगाएगी, वो इस वाले भाग पर क्या करेगी, बल लगाएगी। तो वो इस वाले भाग पर कितना बल लगाएगी, अब हमको ये चेक करना है। इस वाले भाग पर ये ई वन तीव्रता के कारण इस पर डी क्यू आवेश है, तो वो कितना बल लगेगा। तो वो हमने मान ज्ञात किया कि बल लगेगा आपका कितना, D Q F equal to Q E, तो ई वन। अब ई वन का मान तो हमको पता है, ई वन का मान है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो डी एफ बराबर ई वन का मान लिखा sigma upon epsilon naught into D Q. क्या बात समझ पा रहे हैं? बल कितना आ गया, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, क्या आया, sigma upon two epsilon naught, sorry not sigma upon epsilon naught, sigma upon two epsilon naught. <clears throat> ये गड़बड़ हो गई यहाँ पे थोड़ा, खोखले गोलीय चालक के कारण तीव्रता टू एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, क्या आएगा, sigma upon two epsilon naught, sigma upon two epsilon naught. तो अगर आप यहाँ पर देखें तो एक्चुअली ये खोखले गोलीय चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है, क्या होती है, sigma upon two epsilon naught. खोखले गोलीय चालक की सतह पर यह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है, कितनी होती है, sigma upon two epsilon naught. अब ई वन और ई टू बराबर हैं, और अगर ई वन और ई टू बराबर हैं तो आप ऐसा कह सकते हैं यहाँ पे कि ई वन आएगा आपका, ई वन आएगा क्या, sigma upon two epsilon naught. Okay, क्या आएगा, sigma upon two epsilon naught. ये आपका बल आ गया, एक सूत्र आ गया बल का। लेकिन हमने ऐसा पढ़ा है, ध्यान रखें, खोखले गोलीय चालक की सतह पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है सिग्मा अपॉन टू एप्सिलॉन। फिर हमने ऐसा पढ़ा है यहाँ पे क्या कि E equal to sigma upon epsilon naught, ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अगर हम लिखें, क्योंकि देखो sigma upon two epsilon naught, ये भी बात समझें कि sigma upon two epsilon naught कैसे आया। सतह पे तो होती है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, खोखले गोलीय चालक की सतह पर कितनी होती है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, मतलब इसकी सतह पर अगर हम देखें तो ये टू ई वन किसके बराबर है आपके, ध्यान दें टू ई वन आपके बराबर है कितना, ई पी वन के, ई पी वन। अब आपने कहा कि खोखले गोलीय चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी आएगी, तो खोखले गोलीय चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आएगी, सतह के निकट है ये बिंदु, बिल्कुल निकट है, वो आएगी सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। खोखले गोलीय चालक की सतह के निकट कितनी आएगी, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, कितनी आएगी, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, इतनी आएगी खोखले गोलीय चालक की सतह के निकट। तो सतह के निकट अगर इतनी आएगी तो ई पी वन सतह के निकट ही तो है, तो हम क्या कह सकते हैं इसको, two E one, two E one is equal to sigma upon epsilon naught. तो ई वन क्या आ जाएगा, sigma upon two epsilon naught, ये आएगी एक्चुअल वैल्यू, क्या आएगा, sigma upon two epsilon naught. तो ये तो आ गया आपका sigma upon two epsilon naught, समझ पा रहे हैं बात को, कितना आ गया sigma upon two epsilon naught. ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बन गई, बात समझ पा रहे हैं, क्योंकि ये टू ई वन है और टू ई टू है, तो ये आप ये वाला पॉइंट यहाँ पर लिख दें कि two E one equal to E P है, ई पी मतलब सतह पे, सतह पे सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो ई वन आ जाएगा sigma upon two epsilon naught. ऐसे ई टू के एक बार इसको बराबर रखोगे तो ई टू के बराबर रखोगे तो two E two equal to E P one, E P one क्या है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो ई टू की वैल्यू आ जाएगी sigma upon two epsilon naught. ये बल का मान आ गया। लेकिन सतह पे हमने क्या कहा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो सिग्मा का मान क्या आ जाएगा यहाँ से, तो सिग्मा का मान आ जाएगा आपके पास एप्सिलॉन नॉट इंटू ई, क्या जाएगा, एप्सिलॉन नॉट इंटू ई। तो अगर सिग्मा का मान एप्सिलॉन नॉट इंटू ई है तो आप सिग्मा की जगह ये वैल्यू रखें तो ये आ जाएगा आपका बल डी एफ बराबर epsilon naught E divided by two epsilon naught और इंटू डी क्यू। क्या बात समझ पा रहे हैं? सिग्मा की जो वैल्यू है वो क्या है, E equal to sigma upon epsilon naught. क्या है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो आप चाहें तो इसकी वैल्यू पुट कर सकते हैं। एक बात और है, ये आपने सिग्मा की वैल्यू कैलकुलेट कर ली एप्सिलॉन नॉट ई और टू एप्सिलॉन नॉट। अगर आप चाहें तो डी क्यू का मान भी रख सकते हैं। तो एक बार तो है ना, ये इससे ये कैंसिल कर दें तो एक और फॉर्मूला बन गया यहाँ से बल का, क्या डी एफ बराबर one by two E into D Q.
दूसरी बात यहाँ लिख देते हैं हम, थोड़ा सा स्पेस सॉरी थोड़ा कम है। दूसरी बात आप यहाँ पे ऐसे भी कहा जा सकता है, क्या इधर लिख रहे हैं, ध्यान दें कि आवेश हमने क्या पढ़ा, ये दो इक्वेशन आप याद रखें, एक तो ये वाला समीकरण और एक ये वाला समीकरण। एक और बात, अगर हम आपसे कहें कि आपका जो बल आया है वो आया है डी एफ बराबर क्या आया है, डी क्यू ई वन, तो आप ऐसा भी तो कर सकते हैं कि आपने पृष्ठीय आवेश घनत्व का सूत्र पढ़ा था, किसका सूत्र पढ़ा, पृष्ठीय आवेश घनत्व का सूत्र पढ़ा। तो पृष्ठीय आवेश घनत्व क्या होता है, सिग्मा इक्वल टू आवेश बटे पृष्ठीय क्षेत्रफल, आवेश बटे पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो डी क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके यहाँ से, सिग्मा डी एस आ जाएगी। डी क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, सिग्मा डी एस आ जाएगी। ये वैल्यू यहाँ पे रखें तो डी एफ बराबर डी क्यू की वैल्यू है sigma D S into E one, और ई वन का मान हमको पता है कि ई वन का मान यहाँ से कितना आता है, sigma upon two epsilon naught, ये आता है sigma upon two epsilon naught. तो ये आपका एक और बल का फॉर्मूला आ जाएगा, sigma D S into sigma upon two epsilon naught. मतलब फाइनल फॉर्मूला क्या बन गया वो देखें तो फाइनल फॉर्मूला आपके पास बन गया D F is equal to sigma square upon two epsilon naught into D S. ठीक है, ये बन गया डी एफ बराबर sigma square upon two epsilon naught into D S. फिर से वही बात, आप यहाँ पे चाहें तो सिग्मा को और क्या लिख सकते हैं, सिग्मा को लिख सकते हैं epsilon naught into E. Sigma को आप यहाँ से क्या लिख सकते हैं, एप्सिलॉन नॉट इंटू ई। तो ये जो डी एफ का सूत्र बनेगा वो क्या बनेगा, एप्सिलॉन नॉट ई इसका whole square divided by two epsilon naught into D S. इसका होल स्क्वायर आप सॉल्व कर दें, यहाँ इसका होल स्क्वायर आप सॉल्व कर दें तो ये बनेगा epsilon naught square E square two epsilon naught D S. एक एप्सिलॉन नॉट से एक एप्सिलॉन नॉट को कैंसिल आउट कर दें, एप्सिलॉन नॉट से एक एप्सिलॉन नॉट क्या, क्या हो जाएगा, कट जाएगा आपका यहाँ पे। तो देखिए अगर एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट कैंसिल होगा तो ये जो सूत्र बनेगा आपका बल का वो बनेगा one by two epsilon naught E square into D S. ये बल के दोनों फॉर्मूले काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनको याद रखें। ये बल आ गया आपका, तो ये तो एम एल एन भाग के कारण आया था, तो संपूर्ण चालक के कारण कुल बल ज्ञात करें तो हम क्या लिखेंगे, संपूर्ण चालक के कारण कुल बल, संपूर्ण चालक के कारण, उसके बाद यहां से लिखें संपूर्ण चालक के कारण कुल बल, चालक के कारण कारण कुल बल, कुल बल, तो कुल बल कैसे ज्ञात करेंगे? एफ बराबर पृष्ठीय समाकलन कर देंगे, किसका? डीएफ का। डीएफ के आपको दो मान मिले यहाँ पे, तो डीएफ का पृष्ठीय समाकलन कर रहे हैं डीएफ का, तो आप क्या लिखेंगे? इक्वल टू पृष्ठीय समाकलन, ऐसे लिख दें पृष्ठीय समाकलन surface integration sigma square upon two epsilon naught D S, और या आप चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं surface integration one upon two epsilon naught E square D S. ये बल का सूत्र आ गया आपके पास। किसका सूत्र आ गया? ये बल का सूत्र आ गया। ऐसे हम इस पर चालक पर लगने वाला कुल बल का मान ज्ञात कर सकते हैं। इसको लिखने के बाद फिर ये नोट करना है। क्या बात समझ पा रहे हैं आप कि हमने बल का मान कैसे ज्ञात किया? One by two epsilon naught E square into D S, एक तो सूत्र ये आ जाएगा, एक ये आ जाएगा। एस का मतलब है पृष्ठीय समाकलन। अब बात करते हैं हम इसके क्या दाब की। तो चालक पर लगने वाला दाब, चालक पर लगने वाला दाब, चालक पर, चालक के प्रति एकांक, प्रति एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल पर, चालक के प्रति एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल पर, चालक के प्रति एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल पर लगने वाला बल, लगने वाला बल दाब कहलाता है, दाब कहलाता है। प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल क्या कहलाता है? दाब कहलाता है। तो देखो दाब चाहिए तो हमने प्रति एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल पर लगने वाला बल तो D F upon D S, ये सूत्र बनेगा। डी एफ का मान रखें, डी एफ के आपको दो मान प्राप्त हुए, एक तो आपको प्राप्त हुआ half epsilon naught E square और एक क्या प्राप्त हुआ sigma square upon two epsilon naught. तो P is equal to आप क्या लिखोगे, सिग्मा स्क्वायर, डी एफ का मान रखेंगे sigma square upon two epsilon naught D S upon D S. एक तो फॉर्मूला ये आ गया, तो ये डी एस से ये डी एस कट जाएगा, तो दाब का सूत्र आएगा sigma square upon two epsilon naught, ये दाब आ जाएगा। या आप यहाँ पे फिर से दाब को क्या लिख सकते हैं, तो ध्यान दें सिग्मा को आप लिखेंगे, हमने पढ़ा है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता सतह पे, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, इसका इधर गुणा किया तो sigma equal to epsilon naught into E, ये रखें।
P बराबर आपका लिखेंगे एप्सिलॉन नॉट ई, इसका whole square divided by two epsilon naught. जब सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा epsilon naught E square two epsilon naught. अब ध्यान दें यहाँ पे क्या हो रहा है, एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट कैंसिल आउट हो गया, तो दाब आ जाएगा क्या, one upon two epsilon naught E square. ये दाब का सूत्र आ गया। तो क्या बात समझ पा रहे हैं? तो ऐसे आपको बल और दाब ज्ञात करना था। काफ़ी एक ही क्वेश्चन काफ़ी लेंदी हो गया, आपने अच्छे से सीखा, लेकिन इसको फिर से मैं एक बार थोड़ा सा फटाफट से एक्सप्लेन करता हूँ, आप इसको ज़रा देखें और आज का लेक्चर हम यहीं कंप्लीट करेंगे, ठीक है। देखें क्या है पूरा सिस्टम एक बार। तो हमने कहा ये आपके पास एक चालक दिया गया था, ये चालक है, इस एम इसको हमने प्लस क्यू आवेश दिया तो एक समान रूप से इसके पृष्ठ पर वितरित हो गया। इसके हमने दो भाग कर दिए, एक भाग एम एन हो गया और एक एम एल एन हो गया। इस भाग के कारण तीव्रता ई वन, इस भाग के कारण तीव्रता ई टू। बाहर की अंदर की बात करूं, एक कोई बिंदु पी टू लिया जिस पर तीव्रता ज्ञात करनी है, तो हमने कहा प्लस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूर की ओर, मतलब इस भाग के कारण तीव्रता दूर, इस भाग के कारण तीव्रता दूर की ओर, तो परिणामी तीव्रता E one minus E two, इसको इधर पक्षांतर कर दिया, E one equal to E two आ गया। अब बाहर की बात करें तो हमने पढ़ा इस वाले भाग के कारण दूर की ओर तो दूर इधर जाएगा, इस वाले भाग के कारण भी दूर की ओर तो दूर इधर जाएगा। तो चालक के बाहर वाले बिंदु P1 पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E one plus E two. अब लेकिन हम ऐसा तो प्रूफ कर ही चुके हैं ना कि E1 और E2 बराबर है, तो इस E2 की जगह E1 लिख सकते हैं, या किसी के मन में ऐसा हो कि नहीं मैं E1 की जगह E2 लिखूं तो वो भी लिख सकता है। अर्थात EP1 की वैल्यू क्या आ गई, टू ई वन या टू ई टू। चालक की सतह पर तीव्रता क्या होता है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. किसी खोखले गोलीय चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो गोलीय चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपने कहा कि सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट है। फिर से देखें, गोलीय चालक की सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट है, मतलब टू ई वन आया आपके पास वैल्यू, वो ई पी वन के बराबर है। और आपने कहा कि ई पी वन आपका क्या है, ई पी वन क्या है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. चालक की सतह पर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट दो बटे में चला गया, तो सिग्मा ई वन और ई टू, यहां से देखें हम तो ई वन और ई टू क्या मिलेगा आपको, sigma upon two epsilon naught मिलेगा। मतलब एक भाग के कारण एम एल एन या एम एन भाग के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आई वो क्या आई, sigma upon two epsilon naught. M L N भाग के विद्युत भाग के विद्युत क्षेत्र के कारण एम एन भाग के डी क्यू आवेश पर कितना बल लगेगा, तो डी क्यू ई वन लगेगा। अच्छा जी, डी क्यू ई वन लग गया। उसके बाद हमने क्या किया, डी क्यू को आप क्या ई वन का मान रखा है यहाँ पे sigma upon two epsilon naught E one का मान रखने पर। फिर अगर आप चाहें तो यहाँ पे एलिमिनेट कर सकते हैं कि सिग्मा के रूप में इसको मान निकाला, तो सिग्मा के रूप में निकाला तो सिग्मा की जगह ये वैल्यू रख दी epsilon naught E upon two epsilon naught D Q, E naught से एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट कट गया, हाफ ई डी क्यू आ गया। या आप ऐसा भी कर सकते हैं कि ये आपके पास फॉर्मूला आया था डी एफ बराबर, डी एफ बराबर क्या आया था, डी क्यू ई वन। अब हमने कहा कि पृष्ठीय आवेश घनत्व होता है आवेश बटे पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका इधर गुणा किया तो डी क्यू का मान आ गया, ई वन का मान हम पहले से जानते ही हैं। दोनों का मान रखेंगे तो सिग्मा डी क्यू का मान क्या है, sigma D S, E one का मान क्या है, sigma point two epsilon naught, गुणा किया तो sigma square two epsilon naught. अब हमने फिर से यही बात की है, हमने पहले पढ़ रखा है कि सिग्मा को एप्सिलॉन नॉट ई लिख सकते हो, सिग्मा को क्या लिख सकते हो आप यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट इंटू ई। तो हमने यहाँ पे सिग्मा को एप्सिलॉन नॉट इंटू ई लिख दिया, सिग्मा को क्या लिख दिया, एप्सिलॉन नॉट ई लिख दिया। तो ये सिग्मा को हमने एप्सिलॉन नॉट ई इसका होल स्क्वायर लगा दिया, two epsilon naught into D S, whole square solve करोगे तो sigma square E square upon two epsilon naught into D S आ जाएगा। अच्छा जी, आगे क्या मामला चलने वाला है, एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट गया तो one by two epsilon naught E square into D S, ये बल आ गया। अब आपको चाहिए था दाब, तो प्रति एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल पर जो बल लगेगा वही तो दाब कहलाता है। दाब कहलाता तो हमने दाब के लिए ये फॉर्मूला रख दिया, ये वैल्यू रख दी दाब की, क्या, sigma square two epsilon naught D S बटे में डी एस, डी एस से डी एस कट गया, sigma square upon two epsilon naught आ जाएगा। फिर E equal to sigma upon epsilon naught, sigma की वैल्यू आ गई, यहाँ पे वैल्यू पुट करी तो epsilon naught square E square upon two epsilon naught, epsilon naught से एप्सिलॉन नॉट गया, one by two epsilon naught E square, ये दाब आ गया। इतना आप पढ़ के आना, काफ़ी एक ही क्वेश्चन में काफ़ी बड़ा हो गया। मैं दूसरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि आपको फिर से लेंथी लेक्चर हो जाएगा, लेकिन आपको सारे लेक्चर देखने हैं अगर आप प्रॉपर वे में स्टडी करना चाहते हैं तो। Thank you.